Hello everyone, so I am back with another video. So आज जो स्पेसिमेन क्वेश्चन पेपर है आई ICSE बोर्ड का क्लास टेंथ का, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो मैंने अपने कुछ लास्ट वीडियोस में इसका थ्योरी पार्ट डिस्कस किया था। तो आज हम लोग जो सेक्शन बी है इसका, जो गेम्स का पार्ट है, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे। ओके, सेक्शन बी यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे attempt two question from this section. कोई भी दो क्वेश्चन आपको इसको अटेम्प्ट करने हैं। You must attempt one question on each of the two games of your choice. जो को, कोई भी आप दो गेम चूज़ करोगे उसमें से आपको कोई एक क्वेश्चन करना है। जैसे सबसे पहले यहाँ पे जो गेम्स हम क्रिकेट आज हम, उसको मैं डिस्कस करूँगा। तो ये थोड़ा बेसिकली प्रैक्टिकल, इसमें जितना प्रैक्टिकल आप पढ़ोगे उतना बेटर है। फिर भी मैंने कोशिश करी कि मैं थ्योरी में कुछ समझा पाऊँ आप लोगों को। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, आप इस क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में अटेम्प्ट कर सकते हो। इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स भी है, यहाँ पे आप उसको भी क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसको अटेम्प्ट कर सकते हो, डिपेंड करता है आप पे। ओके, सो जब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ यहाँ पे, explain the following terms in cricket. Cricket में आपका कौन कौन से टर्म्स है उसको एक्सप्लेन करना है। फर्स्ट वन इसमें हैट्रिक। हैट्रिक क्या होता है? जब लगातार तीन बॉलर पे कोई भी बॉलर विकेट ले लेता है तो उसको हम लोग हैट्रिक बोलते हैं। तो मैं आपको नॉर्मल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, बाकी मैंने इसमें लिखा भी है तो आप उसको आराम से पढ़ सकते हो। बोल्ड क्या होता है? जब कोई भी बॉलर बॉल डालता है और वो बॉल जाके सीधे विकेट्स को लग, विकेट पे लग जाती है और जो बेल्स है उसकी वो डिसलॉज हो जाएंगी, मतलब बेल्स जो गिर जाती हैं, तो उसको हम लोग बोल्ड बोलते हैं। तो ये कौन डालेगा? ये बॉलर, चाहे स्पिनर हो, फास्टर हो, कोई भी हो सकता है। Okay, next is golden duck. तो गोल्डन डक क्या होता है? ये एक, एक बेसिकली ये एक आउट का फॉर्म होता है कि जब बैट्समैन, जब बैटर, सॉरी बैट्समैन नहीं बोलेंगे, अब जो रिसेंटली क्रिकेट में लैंग्वेज आई है, बैट्समैन पहले को पहले हम बैट्समैन बोलते थे, अब हम बैटर बोलेंगे। तो जो ये बैटर है, जब वो पहली बॉल फेस करता है और उसी में वो क्या हो जाता है, आउट हो जाता है। जब फर्स्ट बॉल में ही वो फेस करने में आउट होता है, उसको बोलते हैं हम लोग golden duck. Okay, cover drive यहाँ पे क्या होता है? कवर ड्राइव बेसिकली एक शॉट होती है जो बैटर शॉट मारता है, तो कवर एरिया होता है जो फील्डिंग में, तो उस अगर उसी डायरेक्शन में बॉल जा रही है तो उसको हम लोग कवर ड्राइव बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट इसमें है state any three occasion when the umpire calls no ball in a cricket. तो जब पॉपिंग क्रीज होती है, जब बॉलर अपना पैर पॉपिंग क्रीज से आगे आ, उस लाइन से क्रॉस करता है आगे की तरफ, तो उसमें नो बॉल दी जाती है। अगर आपने फील्डिंग सही नहीं लगाई है according to rule, power play के अंदर या सर्कल के अंदर बाहर कम ज़्यादा है प्लेयर हैं, तो उसमें भी आपको नो बॉल मिल जाती है। फुल टॉस बॉल अगर आपने डाल दी है अबव वेस्ट, मतलब कोई भी बॉलर ने बॉल डाली और बाउंस नहीं हुई, वो डायरेक्ट उसके वेस्ट लाइन से अबव गई, तो वहाँ भी उसको नो बॉल दे सकते हैं यहाँ पे। तो ये तीन यहाँ पे हैं। Then इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है explain protected area on the cricket pitch. जो क्रिकेट पिच है उसमें प्रोटेक्टेड एरिया कौन सा होता है, तो वो हम लोग इसको बताएंगे। ओके, तो प्रोटेक्टेड एरिया की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपने देखा होगा ये जैसे बॉलर है बॉल डाल रहे हैं, तो ये जो रेड लाइन है ये विकेट टू विकेट की एक लाइन होती है, तो इसमें बॉलर का पैर नहीं आना चाहिए क्योंकि ये बैट्समैन के लिए होता है। अगर उसके वहाँ पे बॉल आती है तो बैट्समैन शॉट खेलता है, तो ये ख़राब हो सकता है, तो इसको हम लोग प्रोटेक्टेड एरिया बोलते हैं। तो आप इसमें भी देख सकते हैं, जैसे कि ये देखो लाइन विकेट के सामने एक रेड लाइन है पूरी बैट्समैन के उसमें, तो यहाँ पर अगर बॉलर कोई पैर रखता है तो इसको प्रोटेक्टेड एरिया बोलते हैं, उनको अंपायर वार्निंग देता है।
Okay, next is what is thirty yard circle, what is the importance of thirty yard circle. Thirty yard circle होता है जो एक सर्कल होता है पिच के बाहर जो थर्टी यार्ड पे बना होता है। तो उसका काम ये, उसके इंपॉर्टेंस ये है कि जब पावर प्ले चलता है तो उसके अंदर, उससे बाहर आपके अ, दो प्लेयर रहते हैं स्टार्टिंग में, बाद में चार प्लेयर रहते हैं, वो डिपेंड करता है पावर प्ले कौन सा है, पावर प्ले वन है टू है। तो उसका इंपॉर्टेंस ये है कि फील्डिंग जो रिस्ट्रिक्शन होती है वो लग जाती है उसमें कि सर्कल के अंदर कितने प्लेयर रहेंगे, सर्कल के बाहर कितने रहेंगे। तो उस, उसी यार्ड से आ, हम जितने प्लेयर्स फील्डिंग करते हैं उनको हम लोग बोलते हैं जो सर्कल के अंदर फील्डिंग कर रहे हैं, तो वो थर्टी यार्ड सर्कल होता है। ओके, तो बेसिकली इसको हम लोग बोलेंगे कि ये आपके इनफील्ड को आउटफील्ड से अलग करता है। तो ये किस लिए यूज़ होता है कि रेस्ट्रिक्शन लगाने के लिए, फील्डिंग रेस्ट्रिक्शन लगाने की, सर्कल से थर्टी यार्ड सर्कल के बाहर दो ही होंगे तीन होंगे ओडीआई और टी ट्वेंटी में। इसका कोई आ, इसमें टेस्ट क्रिकेट में कोई इसका रूल नहीं है ऐसा। ओके, नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है explain the term bye in cricket. Bye कब मिलती है? तो बेसिकली बाय एक एक्स्ट्रा रन है जो बैट्समैन को दिया जाता है। अगर बैट्समैन ने बॉल टच नहीं करी है, ना ही उसके बैट से लगी है, ना ही उसके आ, किसी भी चीज़ से नहीं लगी है और वो रन ले लेते हैं, तो उसको हम लोग बाय बोलते हैं। तो बेसिकली एक एक्स्ट्रा रन है जिसमें बैट्समैन को हिट नहीं करती है बॉल और जो बैटर है ना ही उसकी बॉडी को भी हिट करेगी। अगर बॉडी को हिट करके वो रन लेते हैं, बैट्समैन लगता है, तो उसको लेग बाय बोलते हैं बेसिकली। तो ये बाय मतलब जब बैटर को बॉल टच ही नहीं करेगी तो उस समय जो रन आता है वो उसको हम लोग बाय बोलते हैं। Okay, explain the term innings in cricket. Cricket में इनिंग्स कौन सी होती है? तो बेसिकली जो इनिंग्स है वो कलेक्टिव परफॉर्मेंस होती है एक कोई भी एक बैटिंग साइड की या तो उनकी, उसको हम लोग बोलते हैं इनिंग्स। मतलब एक टीम ने एक बैटिंग में कितने रन बनाए हैं तो उनकी टोटल इनिंग खत्म हो गया, टोटल उनके ओवर खत्म हो गया, वो इनिंग हो गया। Okay, mention any two occasion when the umpire will change the ball in the match. Umpire कब चेंज कर सकता है? जब बॉल की कंडीशन अच्छी ना हो, जब बॉल स्पेक्टेटर से वापस नहीं आ रही हो टाइम पे, तो वहाँ पे चेंज कर सकते हैं, तो वो अंपायर के डिसीजन के ऊपर डिपेंड करता है। Explain obstructing the field as a method of getting the batsman out. तो जब बैट्समैन आउट होता है तो उसमें क्या होता है, ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड होता है। अगर किसी बैट्समैन ने बॉल को जानबूझ के रोका है थ्रो करते हुए टाइम, अगर वो विकेट पे जा रही है तो उसमें भी आउट दिया जाता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड. मतलब कि आप जो बैटर है वो बॉल को, जो बॉल जिस तरफ बॉल थ्रो कर रहे हैं विकेट पे, उसका अगर उसका रास्ता रोकते हैं या बैट लगा देते हैं तो तब यहाँ पे आउट दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे बैड लाइट क्या होता है यहाँ पे क्रिकेट में, सिक्स जो क्वेश्चन है, first one is bad light. तो बैड लाइट बेसिकली जब सनलाइट हो, नेचुरल लाइट हो, तो वो काफ़ी नहीं है मैच को कंटिन्यू करने के लिए, खेलने के लिए, तो उसको हम बैड लाइट बोलेंगे। स्कोरर क्या होता है? Someone who is appointed to run record all the run scored. जितने भी रन बन रहे हैं उसको रिकॉर्ड करने के लिए, जितने विकेट गिर रहे हैं रिकॉर्ड करने के लिए, प्रॉपर टाइम पे ओवर कितने कितने किए हैं, तो ये सब जो रिकॉर्ड करता है उसको हम लोग स्कोरर बोलते हैं। हाउस डेट क्या होता है? हाउस डेट तो बेसिकली हाउस डेट क्या है, ये फील्डिंग टीम होती है, वो अपील करती है, खासकर उसमें बॉलर और कीपर इन्वॉल्व होते हैं। तो पहले वो दोनों अपील करेंगे और जिसके बेस पे अंपायर क्या डिसीजन देता है बैटर आउट है या नहीं है, तो उसको हम लोग हाउस डेट बोलते हैं। मेडन ओवर, मेडन ओवर मतलब होता है कि जब एक ऐसा ओवर बॉलर का जिसमें जो बैटर है वो रन स्कोर नहीं करता है, मतलब उसने उस छः बॉलों पे एक भी रन उसने नहीं स्कोर किया है, तो उसको हम मेडन ओवर बोलते हैं। Okay, next is state any three duties of the leg umpire during the. आपने देखा होगा कि लेग साइड में एक अंपायर खड़ा होता है, तो उसकी ड्यूटीज़ क्या है, उनकी ड्यूटी क्या है। सपोज बैट्समैन हिट विकेट कर रहा है तो वहाँ पे उनको देखना, स्टंपिंग कर रहा है कीपर तो वो देखना, रन आउट उस, उस एंड पे रन आउट हो रहे हैं या उसके वेस्ट के वेस्ट से या हाइट से ऊपर ज़्यादा बॉल जा रही है डायरेक्ट, तो वहाँ पे नो बॉल या वाइट बॉल देना, ये सब काम किसके होते हैं, these are the duties of leg umpire. Okay, next question, mention any three international tournaments played in the game of cricket. First one is ICC International Cricket Council, जिसको हम लोग बोलते हैं क्रिकेट वर्ल्ड कप। आजकल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चल भी रहा है, ICC champion trophy, ICC world T twenty cup भी चल रहा है। Okay, next question is draw a neat diagram of cricket pitch and mark the following, the bowling crease, popping crease and return crease. Okay, so cricket की जो पिच की हम लोग बात करते हैं, आपने देखा होगा क्रिकेट की पिच एक ऐसी होती है कुछ, ठीक है, तो ऐसे है, तो इसको मैंने और अभी डिफाइन किया है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बॉलिंग क्रीज कौन सी होती है, ये बॉलिंग क्रीज आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये पॉपिंग क्रीज आपको दिख रही है जहाँ पे बैट्समैन खेलता है, बेसिकली इसको हम लोग बोलते हैं पॉपिंग क्रीज। और ये जो है हमारा that is, ये हमारी होती है बॉलिंग क्रीज। तो और रिटर्न क्रीज, ये जो बॉक्स बना है ये है रिटर्न क्रीज जो बैट्समैन के लिए इसमें यूज़ होता है। सो, और क्लियरली अगर आप देखना चाहते हो इसमें तो और बेटर वे में आप देख सकते हो। तो ये जैसे ये जो क्रीज़ है और ये जो क्रीज़ है इसको हम लोग बोलते हैं पॉपिंग क्रीज़। ये जो क्रीज़ है और ये जो क्रीज़ है that is bowling crease, और रिटर्न क्रीज़ ये होती है इसमें जो साइड में है। तो इसको आप यहाँ से मैं देख सकता हूँ यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ रहा है कि explain the term boundary for six in cricket. मतलब सिक्स क्या होता है? तो जब बॉल बैट को हिट करेगी और जो बाउंड्री लाइन होती है 60 मीटर के बाद जो भी बाउंड्री होता है वो डायरेक्ट एयर में उस बाउंड्री को क्रॉस करेगी, बाउंस नहीं होनी चाहिए ग्राउंड पे। अगर बाउंस ग्राउंड पे होगा तो वो फोर जाएगा। तो जो बॉल डायरेक्टली बैट से हिट होने के बाद डायरेक्ट बाउंड्री के बाहर जाएगी स्पेक्टेटर्स में, उसको हम लोग बोलते हैं सिक्स। तो when a batsman set to be run out, run out कब होता है? जब कोई भी बैटर पॉपिंग क्रीज, मैंने अभी आपको दिखाया कि पॉपिंग क्रीज क्या होता है, उससे बाहर होता है और कोई भी फील्डर या कीपर कोई भी है वो बॉल को विकेट से थ्रो करके बेल्स को डिसलॉज कर देगा, दैट इज़ रन आउट। तो कंडीशन ये होती है कि वो तब एप्लीकेबल होगा when the batter is outside the popping crease. वो जो पॉपिंग क्रीज होती है जहाँ पे बैट्समैन खेलते हैं उस लाइन से अगर पीछे हैं, सिंपल लैंग्वेज में, तो अगर रन भाग रहे हैं उस लाइन से पीछे हैं तो वहाँ पे वो रन आउट हो जाएगा। Okay, what is the full form of ICC International Cricket Council? What is the full form of BCCI Board of Cricket Control Board, sorry Board of Control for Cricket in India. Then last question is what is the length and width of cricket bat? Cricket bat की लेंथ कितनी होती है? दैट इज 38 इंचेस लेंथ होती है, विड्थ होती है वो, वो 4.25 इंचेस से ज़्यादा नहीं होती है। So these are the questions of cricket which were given in the specimen paper of 2023। तो आपको प्रिपेयर करना है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे इसमें, कोई भी आप एक क्वेश्चन इसमें कर सकते हो। तो नेक्स्ट जो मैं अपनी वीडियो लाऊंगा उसमें तो कोई दूसरा गेम होगा ICSE बोर्ड के लिए जो कि क्लास टेंथ के लिए है।
और जो मेरा थ्योरी पार्ट है उसको मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है, तो उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको ज़रूर मिलेगा।